सोना बाबू से बात भी करूंगा, व्हाट्सअप भी चलाऊंगा, रिप्लाई भी करूंगा, मैसेज भी डालूंगा, इंस्टा पे रील भी देखूंगा, है कानपुर खड़गपुर सबके कैप्सूल दे दो और मैं खा लूं और मेरा सिलेक्शन हो जाए। क्योंकि ये गलती आप मत करना। मेरे एक स्टूडेंट के साथ क्या हुआ कि फ़ोन आया। सबसे पहले अपना टाइम टेबल एक ऐसा बनाओ जो आप फॉलो कर सकते हैं। तीन स्लॉट बनाओ, एक फिजिक्स का, एक केमिस्ट्री का, एक मैथ्स का। एक क्वेश्चन अगर केमिस्ट्री का करना है इनऑर्गेनिक का, तो मैक्सिमम एक मिनट। आपको पेपर सॉल्व करने की एक निंजा टेक्निक बताता हूं जो मैंने ए I R ten लक्ष्य शर्मा को बताई थी। क्या देख रहे हो? जोशी टॉक्स? नहीं नहीं, josh talks. जोशी आया है तुम्हें जोश टॉक में जोश देने, जेईई मेंस टू के लिए अप्रैल अटेम्प्ट फोड़ के आएंगे। क्या करना चाहिए, क्या strategy रखें, कैसे नंबर लाएं, किस तरह से हम अपने आप को और इंप्रूव कर सकते हैं, ये बचे हुए महीने के अंदर हम ऐसा क्या कर सकते हैं कि आग लग जाए हमारे रिजल्ट के अंदर नंबरों की, बाढ़ आ जाए, सुनामी आ जाए। वो strategy आज हम आपको देने वाले हैं जो काफ़ी सालों से, लगभग बाईस साल से मैं बच्चों को जो motivation, strategy, guidance और mentorship देता हूं, वो आज आपको मिलने वाली है। जी हां दोस्तों, मेरा नाम है Vishal Joshi, प्यार से बच्चे बोलते हैं vj sir. बाईस साल का एक्सपीरियंस है और इस दौरान मैंने कई सारे टॉपर्स को प्रोड्यूस किया है, मेंटर किया है, जिसमें A I R one, two, three, six, eight, nine, ten, eleven, twelve, thousand of IITians. जो बच्चे मुझे जानते हैं उन्हें मेरे बारे में पता है और जो नहीं जानते वो अब जान गए हैं। तो अब अप्रैल अटेम्प्ट में ऐसा क्या करें जिससे हमारे नंबर बहुत अच्छे आ जाएं और हम एक अच्छी रैंक प्राप्त कर सकते हैं। तो सबसे पहला अपना गोल सेट करना है कि जेईई मेंस क्रैक करना है। दूसरा, भाई हारना नहीं है, थकना नहीं है, लड़ना है, जीतना है। अब लड़ने और जीतने के लिए क्या चाहिए होती है कि strategy, एक प्लानिंग। ऐसे नहीं है कि दीवार से आगे सर फोड़ लो, लड़ने आ गए, नहीं, उससे तो क्या होगा, खुद को नुकसान होता है। तो लड़ाई करने के लिए आपके पास strategy होनी चाहिए और strategy हमारे पास होनी चाहिए। जो अभी मार्च का ये महीना है उसमें आपके पास टोटल इकतीस दिन है। दस घंटे की अगर एक strategy आप पकड़ते हैं तो लगभग आपके पास तीन सौ घंटे होते हैं। सबसे पहले इन तीन सौ घंटों को बाइफरकेट करो तीनों सब्जेक्ट में, क्योंकि ये गलती आप मत करना। मेरे एक स्टूडेंट के साथ क्या हुआ कि फ़ोन आया कि सर फिजिक्स में, मैथ्स में और केमिस्ट्री में मेरे नंबर आपको बताऊंगा तो आप आश्चर्यचकित हो जाएंगे, लेकिन आपसे एक रिक्वेस्ट है। मैंने कहा क्या? सर एक बोनस करवा दो, एक क्वेश्चन में करेक्शन करवा दो। मैंने कहा भाई कौन से क्वेश्चन में करेक्शन करा दो? कि सर किसी भी क्वेश्चन में करा दो, केमिस्ट्री में करा दो बस आप तो। मैंने कहा क्या करेक्शन करा दो बताओ। तो उसने क्वेश्चन भेजा, मैंने क्वेश्चन देखा तो पता लगा उसमें कोई करेक्शन ही नहीं है।
तो मैंने देखा कि करेक्शन नहीं है तो उसको बदल दिया कि भैया नहीं हो सकता करेक्शन। उसने फ़ोन रख दिया। थोड़ी देर बाद मुझे एहसास हुआ कि इससे वापस बात करनी चाहिए, कहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। उसने तुरंत फ़ोन उठाया और रोने लगा ज़ोर ज़ोर से। वो ज़ोर ज़ोर से रो रहा था और कह रहा था कि सर प्लीज़ करवा दीजिए, प्लीज़ करा दीजिए, क्योंकि मेरे फिजिक्स में 58 है, मैथ्स में 48 है और केमिस्ट्री में ज़ीरो नंबर है। मेरा JEE advanced क्लियर नहीं हो रहा है कट ऑफ। अगर एक क्वेश्चन भी सही हो जाएगा तो मेरा कट ऑफ क्लियर हो जाएगा, मैं JEE advanced की रैंक लाऊंगा और मैं आईआईटी कॉलेज में जा पाऊंगा। पर मेरे हाथ में कुछ नहीं था, मैं कुछ नहीं कर सकता था। मैं सिर्फ आपको वो गलती ना हो इसलिए गाइड कर सकता हूं, मोटिवेट कर सकता हूं। इसलिए मैंने आपसे कहा कि उन 300 घंटों को आपको तीनों सब्जेक्ट में बाइफरकेट करना है। आपको अपने इंटरेस्ट के लिए नहीं पढ़ना है, आपको आईआईटी के लिए पढ़ना है। अब सबसे पहले फिजिक्स के जितने भी चैप्टर्स आपके वीक हैं उनको आप स्टडी करें और उनमें से जो हाई वेटेज टॉपिक्स हैं उन हाई वेटेज टॉपिक्स को आप पढ़ना शुरू कर दें। और हाई वेटेज टॉपिक्स को पढ़ने के साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के आप धीरे-धीरे क्वेश्चंस लगाते जाएं टाइम लिमिट में। बायोलॉजिकल क्लॉक सिस्टम को सबसे ज़्यादा ध्यान रखें। प्लस आपको पेपर सॉल्व करने की एक निंजा टेक्निक बताता हूं जो मैंने ए I R ten लक्ष्य शर्मा को बताई थी। हम जब सवाल सॉल्व करते हैं तो हमारे से गलती क्या होती है कि हम गलती ये करते हैं कि कैलकुलेशन मिस्टेक हो जाती है, हम गलत भर के आ जाते हैं, या हमें जल्दीबाजी में सवाल को छोड़ना पड़ता है और उस सवाल को जब दोबारा करते हैं तो हमारे पास टाइम नहीं होता। इसलिए मैंने वो जो निंजा टेक्निक बताई है उसे आप फॉलो करें कि आपको जो पेपर रफ शीट दी जाती है एग्जाम में उसके आप फोल्ड करके चार हिस्से बना लो, क्वेश्चन नंबर 1 2 3 4 ऐसे उसमें लिख दो। जब आप उसके अंदर ऐसे लिखोगे और सॉल्व करोगे तो क्या होगा कि आप क्लियरिटी से सॉल्व करते चले जाओ। तो जब आप क्लियरिटी से सॉल्व करोगे तो आपके पास क्या होगा, जब दोबारा इस क्वेश्चन को रिपीट करने का या दोबारा अटेम्प्ट करने का टाइम आएगा तो आप उसी क्वेश्चन को जहां छोड़ा था वहां से स्टार्ट कर सकते हो। प्लस वो क्वेश्चन उसी फ्रेम बॉक्स में होगा, तो आपने जो आंसर टिक किया था ना वही आंसर आप लगा के आओगे, मिसमैच नहीं होगा। वरना आपको पता है ना क्या मिस्टेक्स होती है, इधर का सॉल्व करते करते जाते हैं और इधर वाला भी सॉल्व करते तो उसमें आ जाता है और सब मिक्स हो जाते हैं और कैलकुलेशन मिस्टेक हो जाती है या सिली मिस्टेक्स हो जाती है, जिससे मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स परेशान है। तो सिली मिस्टेक नहीं करने का और प्रॉपर आंसर देने की निंजा टेक्निक है, इसको अपना के लक्ष्य शर्मा की ए I R ten आई थी और वो आज पेंसिल्वेनिया में है। जी हाँ दोस्तों, अब तो उसकी कंप्लीट भी हो गई और वो पी एच डी कर रहा है ऑक्सफोर्ड से। ऐसी टेक्निक्स और ऐसी स्ट्रेटजी से ही आप अपने आप का करियर बना सकते हो बचे हुए टाइम्स में। तो पेपर अटेम्प्ट करने की निंजा टेक्निक आप अपने उसमें शामिल करो, प्लस आपके पास 300 घंटे में से जो मैंने बताया स्ट्रेटजी को फॉलो करो। अब हम क्या गलती करते हैं कि पढ़ते समय हम लोग चाहते हैं सब कुछ पढ़ लें, सारा मटेरियल सॉल्व हो जाए, सारी चीज़ें हम करके चले जाएं, और सारी करने के चक्कर में हम कुछ नहीं कर पाते, सिर्फ डीमोटिवेट होके बैठ जाते हैं, डिप्रेशन आने लग जाता है, ओवर थिंकिंग आने लग जाती है, स्ट्रेस आने लग जाता है, पेरेंट्स की जो एक्सपेक्टेशन है उसकी टेंशन होने लग जाती है। कई बार ऐसा नहीं लगता कि मेरे पेरेंट्स तो बहुत चिल्लाते हैं, मैं कैसे समझाऊंगा सर, समझ में ही नहीं आता मुझे, मैं इनको हैंडल ही नहीं कर सकता। तो कुछ ऐसे भी होते हैं जिनके पेरेंट्स कुछ नहीं कहते, लेकिन उनके कुछ ना कहने की जो साइलेंस है वो साइलेंट एक्सपेक्टेशन भी किल करती है बॉस। क्योंकि कहीं ना कहीं उनको भी ये उम्मीद तो है कि हमारा बच्चा कर लेगा, और उम्मीद नहीं है तो एक एक्सपेक्टेशन तो है कि काश ये भी कर ले, क्योंकि अच्छा तो सबको लगता है जब आप टॉप करेंगे, जब आप सेलेक्ट होंगे। एक ऐसी कहानी बताता हूं आपको यार, जो शायद आपकी ज़िंदगी बदल देगी। ये strategy हम सबको बताते थे, सब इस strategy को फॉलो करते थे। एक बच्चा था Amit Malav, वो इस strategy को फॉलो कर रहा था, बहुत लोअर batch से आया था, हिंदी माध्यम का छात्र। लोअर batch से पढ़ते पढ़ते वो आया और उसने एक अच्छा performance दिया। तो मेरी नज़र उस पर गई कि यार ये बच्चा अच्छा कर रहा है, उसको बुलाया और बात की कि भाई तुम अच्छा रैंक ला सकते हो, तुम्हारा performance अच्छा है। तो उसको हमने कहा कि तुम इस वाले batch में अटेंड करना शुरू करो। उसने कहा सर मैं हिंदी माध्यम का छात्र हूँ, ये तो अंग्रेजी माध्यम का batch है, मैं कैसे कर पाऊँगा। लेकिन उसको पूछा कि कोशिश करोगे तो हो जाएगा। तो जब उसको बोला ना कोशिश करनी है तुम्हें, तो उसने कहा ठीक है मैं कर लूँगा। और आप बिलीव नहीं करेंगे, गुरुत्वाकर्षण उसको पता होता था, हम ग्रेविटेशन बोलते थे, पूछता था कि क्या करना है, ठीक है, रासायनिक बंध याद था, केमिकल बॉन्डिंग लिखते थे, पर वो पूछ लेता था कि क्या करना है। और ऐसा करते करते उसने अपनी पढ़ाई को जारी रखा और जारी रखते हुए बढ़िया पढ़ने लगा और रैंक वन आने लग गया टेस्टों में। इतना हार्ड वर्क, ठीक है। पर कहते हैं ना कि ज़िंदगी अगर हमारे हिसाब से चले और स्मूथ चले तो ज़िंदगी में संघर्ष का अर्थ ही ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि ज़िंदगी का जो असली अर्थ होता है ना वो संघर्ष ही है। ये संघर्ष ही हमारे जीवन को सही मायने में जीवन बनाता है। जिस चीज़ को आप अभी परेशानी सोचते हो, टेंशन लेते हो, ये जीवन का वो संघर्ष है जो आपको करना है। यही संघर्ष उसको झेलना था, शायद उसकी किस्मत में लिखा था ईश्वर ने। नवंबर के समय मैं क्लास ले रहा था, वो एब्सेंट। मैंने पूछा भाई क्यों नहीं आया? बच्चों ने कहा सर उसको फीवर है। मैंने कहा अच्छी बात है, फीवर है तो आ जाएगा, दो तीन दिन में पढ़ा देंगे जो छूटा हुआ है। उसके बाद तीन दिन बाद फिर नहीं आया। हमने पूछा फिर कहाँ गया? उसके दोस्तों से बोला सर अभी भी फीवर है, उसका ठीक नहीं हुआ। सात दिन बाद तक नहीं आया। अब लगा कि कुछ गड़बड़ है, उसके पास गए, उससे ट्रीटमेंट किस किस डॉक्टर का चल रहा है पूछा, पता लगा तो पहले उसको फीवर बताया गया, फिर उसे मलेरिया बताया गया, फिर जब वापस हम गए तब उसे बताया गया कि टाइफाइड है।
और उसका फीवर रुक ही नहीं रहा था, कमज़ोरी बढ़ती जा रही थी। तो हमें लगा यार बच्चा अच्छा है, नवंबर का टाइम है और समय इसका बहुत कम है, बहुत अच्छा इसका फ्यूचर है। सबसे बड़ी बात थी कि पिताजी किसान थे, आर्थिक रूप से बहुत इतने सक्षम भी नहीं थे। पिताजी अपने गांव में रहते थे, बच्चा अपना हॉस्टल में रहता था। एक डॉक्टर थे जान पहचान के, उनसे हम गए और पर्सनली बोला, रिक्वेस्ट किया कि सर इसको आप पर्सनली हैंडल करो कि क्या प्रॉब्लम है। तो जब उन्होंने सारी टेस्ट करवा के देखा तो उनको भी पकड़ में नहीं आया। उनको जब पकड़ में नहीं आया तो उन्होंने बोला कि यार इसको मेरा शक है कि शायद ये बीमारी हो सकती है, लेकिन ये मिलियंस में से किसी एक को होती है, इसलिए मैं श्योर नहीं हूँ, और इसका टेस्ट यहाँ पर भी नहीं होता है, आपको इसका टेस्ट मुंबई कराना पड़ेगा। टेस्ट कराया, सेवन डेज तक उन्होंने टैबलेट्स दी, जैसे तैसे वो बेड रेस्ट पे था। अब इस दौरान जो हो रहा था उसके साथ आप इमेजिन नहीं कर सकते, भूख प्यास बंद हो चुकी थी, बॉडी के अंदर जो बोन्स है वो श्रिंक होने लग गई थी, वो ऐसे हो गया था, बिल्कुल सिकुड़ गया था यूं, यानी कि जब आप उसको बिस्तर पे देखेंगे तो हम ऐसे सोते हैं, वो ऐसे नहीं सो रहा था, वो ऐसे सो रहा था बिल्कुल। और बोन्स इतनी ज़्यादा पेन कर रही थी कि वो ज़मीन पर पाँव नहीं रख सकता था। उसके फादर उसे गोदी में ले जाके वॉशरूम करवा के लेके आते थे। That is the condition. और कहते हैं ना कि भगवान जब ठान लेता है कि इसकी तो परीक्षा लूँगा, तो वो भी किसी भी हद तक जाता है। और वो गया, वो मिलियंस में से जो बीमारी होती है ना, वो बीमारी उसको निकली और उसका कोई इलाज नहीं है। आप सोच सकते हैं दिसंबर आ चुका है, जनवरी में जेई मेंस होता है, पंद्रह दिन बचे हैं, करियर ख़त्म। पिताजी को तो समझ में ही नहीं आ रहा था कि हो क्या रहा है और क्यों हो रहा है ये, ठीक है, बच्चा भी नहीं समझ पा रहा था। पर मुझे लगता है कि उस बच्चे ने भी ठान लिया था कि कितनी भी कड़ी परीक्षा लो, जीतूंगा तो मैं। और उसने बोला कि सर कुछ तो इलाज होता होगा, कहीं तो बात करिए। तो हमने और ज़्यादा आगे डीप में एम्स में ट्राई किया और आगे हायर डॉक्टर से पूछा, तो एक चीज़ पता चली कि पंद्रह हज़ार रुपये का एक इंजेक्शन लगेगा पर डे, तब कहीं जा कर के ये ऐसी स्थिति में आएगा पाँच सात दिन बाद कि ये ठीक ठाक होने लगेगा। और इसका इलाज एक्चुअली यूएस में ही है। अब ये बात उस बच्चे को समझ में आ चुकी थी, इलाज तो यूएस में है और यूएस में पैसा लगता है, पापा के पास पैसा है नहीं। अगर आईआईटी में सेलेक्ट हो जाता हूँ और आईआईटीएन बन जाता हूँ और फिर ये मैं मेडिकल क्लेम करता हूँ कि मैं आईआईटीएन हूँ और मेरी तबीयत ख़राब है, तो इट माइट कि आईआईटी सपोर्ट करे उसकी मेडिकल के लिए और उसके पास एक अरेंजमेंट हो, तो उसके दिमाग में ये बात बैठ गई कि आईआईटीएन तो बनना है, क्योंकि ये फाइनेंशियल प्रॉब्लम आईआईटीएन ही दूर कर पाऊंगा बन के, और इलाज होगा अमेरिका में तो जॉब तो चाहिए अमेरिका में, अब चाहे कुछ भी हो जाए।
उसने कहा इंजेक्शन लगवाओ। डॉक्टर के पास बैठे, डॉक्टर ने कहा बेटा इंजेक्शन बहुत पेनफुल होगा, आप इसको सहन नहीं कर पाएँगे, वॉमिटिंग होगी, क्योंकि एक्चुअल में वो इंजेक्शन स्टेरॉइड्स थे। उसने कहा लेकिन मैं करूँगा सर। उसको इंजेक्शन लगा, थोड़ा ठीक होने लगा, रिकवरी आई। रिकवरी आने के बाद उसने कहा कि सर पढ़ना है, जहाँ चाह होती है वहाँ रहा होती है। हमने भी ठान लिया कि इसको पढ़ाना है और जाके उसके रूम पे पढ़ाने लगे। पूरा क्लासरूम सेटअप कर दिया उसके रूम पे, बिस्तर पे लेटे हुए पढ़ रहा है वो, वो लेटा हुआ है, हम पढ़ा रहे हैं, लेटा हुए पढ़ रहा है, सॉल्व कर रहा है, पढ़ाई कर रहा है। आखिर वो दिन आया जिसका इंतज़ार था, जेई मेंस एग्ज़ाम देने की बात थी, जयपुर सेंटर था, डॉक्टर के पास गए, बोला कि साहब इसको एग्ज़ाम दिलवाना है। डॉक्टर ने कहा पागल हो गए, वो खड़ा नहीं हो सकता, तीन घंटे कैसे बैठेगा, एग्ज़ाम के लिए तीन घंटे कंसिस्टेंसी से बैठना पड़ेगा। उस बच्चे ने कहा बैठूंगा सर, आप कुछ भी करिए। कहते हैं ना फिर भी कि जहाँ चाहा वहाँ रहा। भगवान अगर बहुत ज़्यादा कठिन परीक्षा सोचता है ना कि लूँगा, तो कहीं ना कहीं उसके दिल में भी अगर आपका जुनून है कि आप लड़ना चाहते हैं भगवान से, तो वो भी आपका साथ देता है। तो वही हुआ, डॉक्टर ने कहा कि एक तरीका तो है, लेकिन वो तीन घंटे से ज़्यादा नहीं झेल पाएगा। तो उसने कहा कि ठीक है आप दीजिए। उसको एक इंजेक्शन और लगाया गया ताकि वो बैठ सके। गाड़ी में उसको लिटा करके लेके गए जेई मेंस देने। जेई मेंस दे रहा है, वोमिटिंग हो रही है, दो बार वोमिटिंग हुई, पेपर दिया, क्वालिफाइड हुआ। जेई मेंस क्वालिफाई होती है वो जुड़ गया एडवांस में। ये सिलसिला चलता रहा क्योंकि वो इंजेक्शंस की वजह से वो थोड़ा रिकवर कर रहा था। और जब जेई मेंस के बाद jee advanced का रिजल्ट आया तो उस बच्चे की रैंक आई 84 और नाम था Amit Malav. 2013 JEE advance rank. Amit Malav की जो कहानी है वो आज आपने सुनी है। अगर वो कर सकता है तो आप भी कर सकते हो। अब इस बात से क्या समझ में आया कि Amit Malav को मंजिल ने कहा, Amit Malav के हौसले को मंजिल ने कहा कि मैं तेरे बस की बात नहीं। Amit Malav के हौसले ने आईआईटी से कहा कि चल झूठी, तेरी कोई औकात नहीं। तो जब वो कर सकता है ना, तुम भी कर सकते हो। तुम सोचो कि तुम्हारे पास क्या नहीं है। तुम्हारे पेरेंट्स, तुम्हारी स्थिति, तुम्हारा guidance, तुम्हारे अंदर motivation, तुम्हारे पास strategy है, तुम कर सकते हो और तुम्हारे पास टाइम है। नहीं कर रहे तो क्यों? क्योंकि तुम्हारे अंदर वो आग नहीं है आईआईटी से लड़ने की। तुमने ठाना नहीं कि मुझे आईआईटी को हराना है, आईआईटी की इतनी औकात नहीं कि मुझे हरा सके। हम थक जाते हैं, डीमोटिवेट हो जाते हैं, डिप्रेस हो जाते हैं यार। अरे किस बात का डिप्रेशन है?
कुछ देर की खामोशी है, फिर शोर आएगा। मेंस का वक्त आया था, आईआईटी का दौर आएगा। तो जो दौर है आने के लिए मेहनत करनी पड़ेगी लेकिन आपको, और वो मेहनत आप ही कर सकते हैं इन स्ट्रेटजीज को फॉलो करके। ऐसी कई सारी कहानियां हैं जिन्हें मेंटर मैंने किया हुआ है। एक कहानी अगर आपको मोटिवेट कर सकती है तो क्या आप ये नहीं ठान सकते कि सर मेरी कहानी भी किसी और बच्चे को मोटिवेट करेगी, मैं भी अपनी कहानी खुद लिखूंगा, मैं भी अपनी कहानी से दूसरों के करियर बदलूंगा, मेरी कहानी भी किसी के लिए एक इतिहास बनके, एक एग्जाम्पल बनके, एक मंच पे सुनाई जाएगी, ऐसा काम मैं करूंगा। अगर आपने ठान लिया तो आपको कोई नहीं रोक सकता। तो कहते हैं ना कि मेहनत इतनी खामोशी से करो कि आईटी के रैंक शोर मचा दे। तो आपको सिर्फ मेहनत करना, ये बचा हुआ दिन, बचा हुआ टाइम, ये दोबारा लौट के नहीं आएगा। ये लाइफ में आपको अभी मिला है, अभी आएगा, इसके बाद ये चला जाएगा। तो कहते हैं ना कि अगर करना है तो करना है, भिड़ना है तो भिड़ना है, और लड़ना है तो लड़ना है। तो इसके आगे भी एक होता है, जीतना है तो जीतना है, और जीतेंगे हम। स्ट्रेटजी फॉलो करने का जो तरीका मैंने इन टॉपर्स को बताया वही आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले अपना टाइम टेबल एक ऐसा बनाओ जो आप फॉलो कर सकते हैं। हम सबसे बड़ी गलती क्या करते हैं, हम दूसरों को देख के टाइम टेबल बनाते हैं। हमें अपना टाइम टेबल अपनी काबिलियत के हिसाब से बनाना चाहिए, अपनी एक्सपेक्टेशन, अपनी क्षमताओं के आधार पर बनाना चाहिए, लेकिन क्षमताएं भी बढ़ानी पड़ेगी, कैपेबिलिटी इंक्रीज करनी पड़ेगी। कैपेबिलिटी इसलिए इंक्रीज करनी पड़ेगी कि जिस एग्जाम को आप देने जा रहे हो उसकी क्या नीड है। तो अगर आपको लगभग 10 घंटा पढ़ने की आदत नहीं है तो सबसे पहला काम 10 घंटा पढ़ने की आदत डालो। 3 स्लॉट बनाओ, एक फिजिक्स का, एक केमिस्ट्री का, एक मैथ्स का। तीनों स्लॉट में तीन-तीन घंटे तीनों को पढ़ना है और 1 घंटा उस पूरे जो पढ़ाई करी है उसका एनालिसिस करना है। थ्योरी पार्ट के साथ साथ प्रैक्टिस पार्ट को भी फोकस करना है। प्रैक्टिस जब करें तो टाइम लिमिट में करें। एक क्वेश्चन अगर केमिस्ट्री का करना है इनऑर्गेनिक का तो मैक्सिमम 1 मिनट। अगर एक क्वेश्चन आपको फिजिकल केमिस्ट्री का करना है तो मैक्सिमम 1.5 मिनट। एक क्वेश्चन आपको करना है ऑर्गेनिक का तो सिर्फ 1 मिनट। लेकिन अगर आप फिजिक्स में जाते हैं तो आपको मैक्सिमम 2 मिनट तक खींचना है उस क्वेश्चन को, और मैथ्स में मैक्सिमम 2.5 मिनट में। यानी जब पेपर आप करें तो पेपर को लगभग आपको एक राउंड में कंप्लीट नहीं करना है, पेपर के लिए हमेशा 2 राउंड रखने हैं। पहले राउंड में आपको वो क्वेश्चंस करने हैं जो इन्हीं टाइम लिमिट में हो रहे हों, और दूसरे में जो क्वेश्चंस आपसे छूट गए उनको करना है। इस तरह से आपका पेपर में कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा। वो कॉन्फिडेंस आपको सेकंड राउंड में जो आपके क्वेश्चंस बच गए थे उन्हें करने में मदद करता है।
ये टेक्निक बहुत यूजफुल होती है पेपर पूरा करने में, क्योंकि आपकी एक प्रॉब्लम और होती है, सर पेपर ही छूट जाता है, सर पेपर ही पूरा नहीं कर पाते, सर हम क्या करें, सर हम बहुत पढ़ के जाते हैं लेकिन नंबर ही नहीं आते, और जब नंबर आते हैं तो बापूजी को बताएं कैसे। तो एक तो ये strategy, ये strategy फॉलो करते ही आपको बिना पढ़े, यानी कि पढ़ने की जरूरत नहीं है। आप क्या करते हैं, क्वालिटी ऑफ एजुकेशन की जगह क्वांटिटी ऑफ एजुकेशन में बिलीव करते हैं। आप बहुत सारी किताबें ला के पढ़ना चाहते हैं, बहुत सारा मटेरियल इकट्ठा करना चाहते हैं, बहुत सारी चीज़ें आप अपने पास रख करके सोचते हैं कि इन्हें कर लूँगा तो नंबर ज़्यादा आएंगे। नहीं भाई, सबसे पहले तो आपको डिस्ट्रक्शन से दूर होना है, क्वालिटी ऑफ एजुकेशन में आना है। अब डिस्ट्रक्शन से देखो, सबसे बड़ी बात है, डिस्ट्रक्शन से दूर नहीं आऊंगा। आप तो कैप्सूल दे दो मुझे एक जिसमें लिखा हो आईआईटी मुंबई की रैंक, आईआईटी दिल्ली की रैंक, आईआईटी जो है वो कानपुर, खड़गपुर, सबकी कैप्सूल दे दो और मैं खा लूं और मेरा सिलेक्शन हो जाए। बोबा सोना बाबू को जो है वो मैं व्हाट्सएप पे ब्लॉक नहीं करूंगा, सोना बाबू से बात भी करूंगा, व्हाट्सएप भी चलाऊंगा, रिप्लाई भी करूंगा, मैसेज भी डालूंगा, इंस्टा पे रील भी देखूंगा, है पाउट बना के फोटो शूट भी करूंगा, है ना, और रैंक भी टॉपर लाऊंगा। आईआईटी की रैंक टॉप चाहिए साहब, कंप्यूटर साइंस चाहिए, एक करोड़ का पैकेज से कम में तो मैं बात ही नहीं करूंगा। वही बताओ आप तो, तब तो हम आपको देखें, आपको सुने, आपको सुनने का क्या फ़ायदा, आपने तो कैप्सूल ही नहीं दिया, मेरा डेढ़ डेढ़ घंटा खराब हो गया। ऐसे नहीं होता है। सबसे पहले आपको डिस्ट्रक्शंस हटाओ। एक चीज़ समझो भाई कि मैं आपके लिए होटल ताज से बढ़िया सी पनीर की सब्जी लेकर आ गया, मस्त वाली, एकदम बंदास, दुनिया की सबसे बेहतरीन, एकदम पौष्टिक, सबसे स्वादिष्ट एकदम, ठीक है, आपको दी और आपने उसे गंदी सी धूल मिट्टी वाली बैक्टीरिया वाली थाली में ले लिया और फिर उसको खा रहे हो। इमेजिन करो क्या हुआ, सब वेस्ट हो गया। मैंने जितनी भी आपको आज स्ट्रेटजीज दी, जितनी मोटिवेशनल स्टोरी सुना दी, जितना भी आपको प्लानिंग दे दिया, अगर आपका माइंड वो पवित्र नहीं है, शुद्ध नहीं है, डिस्ट्रैक्शन लेस नहीं है, तो आप उस माइंड में वो चीज़ें ऐसे जा रही हैं तो वो तो फिर यूजलेस हो गई ना भाई, वो तो दिमाग फिर से ख़राब हो गया मेरा, क्योंकि वो चीज़ अंदर ही नहीं गई, जाने से पहले उसको आपने क्या कर दिया, पॉल्यूट कर दिया। तो मैं जो कहना चाहता हूं, समझ रहे हो आप, सबसे पहले आपके पास जो टाइम बचा उस टाइम में डिस्ट्रक्शन को भगा दो, ब्लॉक कर दो, सोना बाबू को बोलो आईटी में मिलेंगे दोबारा, इट्स ओवर, बस। दूसरा, सारे सोशल मीडिया जितने भी जिस टाइम आपका कंज्यूम करते हैं इधर उधर, उनको साइड में रख दो एक महीने के लिए, ठीक है। जितना ऐसे फ्रेंड्स है जो आपका टाइम वेस्ट करते हैं बातें करके, और भाई क्या, अरे बता सही क्या बात हुई आज तो रात को तीन बजे, उनको कहो थैंक यू, आईटी में बात करेंगे। सीधा अपना टाइम टेबल लो, अपना गोल लिखो, दीवार पर चिपका दो कि आईआईटी तो मैं ही जाऊंगा, I can and I will.
I can, I will. ये लिखो और उसे देखते रहो। फिर टाइम टेबल जो बनाया है उसे फॉलो करो, फॉलो करके जो स्ट्रेटजीज बता रहा हूं उसे अप्लाई करते रहो। अगर ऐसा करते रहोगे तो अपने आप आपको अपना टारगेट मिलने लग जाता है। कोई भी टारगेट जिंदगी में याद रखना भाई, कोई भी टारगेट मुश्किल नहीं होता। हम सिर्फ डर जाते हैं, थक जाते हैं। कहते हैं ना कि जिंदगी के तरकश में कोशिशों के तीर जिंदा रख, हार जाए अगर सब कुछ मगर उम्मीद जिंदा रख। उम्मीद जिंदा रखनी है अभी आपको, हारे नहीं हो आप। जेईई मेन वन में अगर आपका अच्छा रिजल्ट नहीं आया तो ऐसा नहीं है कि बहुत खत्म हो गया सब कुछ, टू बाकी है, उम्मीद है अभी, और वो उम्मीद को जिंदा रखो आप पढ़ने के लिए। और पढ़ते समय जब आप फेडअप हो जाते हो तो हमेशा एक लाइन याद रखा करो कि न थके हैं पैर कभी, न हिम्मत हारी है, और हौसला है कुछ कर गुजरने का, इसलिए अभी भी सफ़र जारी है। जाऊंगा मैं आईआईटी, मेरे इस सफ़र पे मुझे जाने से कोई रोक नहीं सकता है, मैं जाके रहूंगा चाहे कुछ भी हो जाए। तो मैं आपको बस यही समझाना चाह रहा था कि आज आपको इस टॉक के बाद अपने अंदर वो जोश, वो एनर्जी भर देनी है जो आपको आपकी मंजिल तक लेकर जाएगी। क्योंकि अगर आप अपनी मंजिल तक जा पाए तभी ये टॉक सफल होगी। आप इस कमेंट बॉक्स में लिख के भी ये बता सकते हैं कि सर मेरी ज़िंदगी बदलने वाला टॉक ये था, ये वो प्लेटफॉर्म था जिसने मुझे सही में जोश टॉक साबित करके दिखा दिया, मेरे अंदर जोश भर दिया, मैं करके दिखाया आईआईटी। ये इकतीस दिन मेरी ज़िंदगी के सबसे महत्वपूर्ण दिन निकले जिसके अंदर मैंने अपने उस चैलेंज को पार कर लिया जिससे मैं डर रहा था, थक गया था मैं, हार गया था मैं। हारना नहीं है बॉस, ज़िंदगी में सब कुछ कर लेना, बस हार नहीं माननी है। हार नहीं मानूंगा और रार नहीं ठानूंगा, ठीक है। तो बेस्ट ऑफ लक, ये आपकी ज़िंदगी बदल दे ऐसा मैं उम्मीद करूंगा। और एक दिन आप भी ये कहें कि सर मेरी भी स्टोरी सुनाइए। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आज की इस टॉक का विराम करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच.